नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, बिहार तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा एक वैकेंसी निकाली गई है। इसी वैकेंसी के विषय में हम इस वीडियो में पूरे विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं। हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आखिर किस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है, टोटल कितने पद हैं, अप्लाई कब से कब तक किया जाएगा, कौन लोग इसके लिए एलिजिबल होंगे, क्या एज क्राइटेरिया होगा, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा, सैलरी कितना मिलेगा आपको, इन सब पॉइंट्स पे हम एक एक करके चर्चा करेंगे। सो दोस्तों, आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, बिहार तकनीकी सेवा आयोग में ये वैकेंसी आया है, यानी BTSC Bihar technical service commission के द्वारा। अक्सर ये न्यूज में रहता है btsc, आपने सुना होगा कि पटना में btsc छात्रों के द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है। तो उसी btsc तकनीकी सेवा है, टेक्निकल एजुकेशन के फील्ड में वैकेंसी आया है। जिस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है फ्रेंड, उसका नाम है सिविल इंजीनियर। जी हाँ फ्रेंड्स, सिविल इंजीनियर के पोस्ट पे ये वैकेंसी नोटिफाई किया गया है। कुल पद की अगर बात करें तो 6988 पद है फ्रेंड्स। कुल मिलाकर 6988 पोस्ट, लगभग 7000 पोस्ट है। काफ़ी अच्छे पोस्ट हैं, नंबर ऑफ वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा है फ्रेंड्स, जिसमें से 40% ओपन पोस्ट है और 40% बिहार के पोस्ट है। अब ओपन और बिहार का क्या मतलब है फ्रेंड्स, इस बात को समझते हैं। हमारे कई ऐसे साथी होंगे जिन्होंने बिहार के कॉलेजेस से ही डिप्लोमा किया होगा सिविल इंजीनियरिंग में, तो उन्हें बिहार पोस्ट गिना जा रहा है, उन्हें ये माना जा रहा है कि उन्होंने बिहार से किया। और कुछ ऐसे हमारे साथी होंगे जिन्होंने बिहार से बाहर दूसरे स्टेट, सपोज कीजिए किन्हीं ने मुंबई से किया है, किन्हीं ने दिल्ली में किया है, तो उनके लिए 60% ओपन है। तो 60% पोस्ट ओपन स्टूडेंट्स के लिए और 40% रिजर्व है ऐसे लोगों के लिए जिन्होंने बिहार में स्थित किसी भी कॉलेज से डिग्री हासिल की है। फ्रेंड्स, अगर अप्लाई डेट की बात करें तो 22 मई से लेकर 21 जून के बीच अप्लाई किया जाएगा फॉर्म। याद रखेंगे, फॉर्म 22 मई से 21 जून के बीच अप्लाई किया जाएगा। जैसे ही ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा फ्रेंड्स, हम एक अपडेटेड वीडियो आपको लाके बताएंगे कि किस तरह से ऑनलाइन अप्लाई करना है, जिससे कि आप किसी तरह की कोई गलती ना करें। अब अगर फ़ी की बात करें फ्रेंड्स, तो एस सी एस टी सभी कैटेगरी की वीमेन जो केवल बिहार के अस्थायी निवासी हैं, यानी परमानेंट रेसिडेंट ऑफ बिहार हैं, उनको 150 रुपये लगेंगे। इसके अलावा किसी भी कैटेगरी के लोग हों, चाहे जनरल हो, बीसी हो, ईबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो या दूसरे राज्य के लोग हों, अदर्स मतलब दूसरे राज्यों के लोग, उन सभी को 600 रुपये लगेंगे। इसके अलावा सभी कैटेगरी के दिव्यांग अभ्यर्थियों को 150 रुपये। अगर एज लिमिट की बात करें तो 1 अगस्त 2023 को एज लिमिट काउंट किया जाएगा, यानी एज का जो क्रूशियल डेट है वो 1 अगस्त 2023 है। यूआर मेल के लिए, यानी अनारक्षित वर्ग के मेल के लिए 18 से 37 साल एज क्राइटेरिया है। वहीं अनरिजर्व फीमेल की बात करें तो 18 से 40 साल।
बीसी और ईबीसी यानी पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के मेल और फीमेल दोनों ही कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए एज कंडीशन 18 से 40 इयर्स का है। एस सी एस टी के यानी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के मेल फीमेल दोनों ही कैंडिडेट के लिए 18 से 42 साल एज लिमिट है। इसके अलावा दिव्यांगजनों की अगर बात करें तो उन्हें 10 साल का छूट मिलता है एज में, तो कुल 18 से 47 साल के बीच के जो भी दिव्यांगजन हैं और बाकी अलग क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। हमारे कई ऐसे साथी होंगे जो ऑलरेडी बिहार गवर्नमेंट में जॉब कर रहे हैं और तीन साल उनका जॉब का हो चुका है, तो जो लगातार तीन साल से जॉब कर रहे हैं उन्हें पाँच साल की छूट मिलेगी एज में। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि इस पोस्ट के लिए क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रहने वाला है। तो हमारे सभी साथी जिन्होंने डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग में और रेगुलर डिप्लोमा है, फ्रेंड्स दो तरीके से कोर्स किए जाते हैं, एक होता है रेगुलर यानी नॉन डिस्टेंस मोड और एक होता है डिस्टेंस मोड। तो जो डिस्टेंस मोड से किए हैं वो एलिजिबल नहीं है, जो नॉन डिस्टेंस मोड से यानी रेगुलर मोड से किया है वो एलिजिबल है। हमारे साथी चाहे किसी भी संस्थान से किए हों, वो संस्थान या तो ए आई सी टी ई से अप्रूव्ड होना चाहिए या यू जी सी से अप्रूव्ड होना चाहिए। So friends, cut story short, अगर संक्षिप्त में बात करें तो हमारे सभी साथी जो सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किए हैं रेगुलर डिग्री के साथ किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से, वो इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। Now friends, salary की बात करते हैं तो ये पोस्ट काफ़ी अच्छा है, लेवल सेवन का पोस्ट है यानी छियालीस सौ ग्रेड पे का पोस्ट है, जिसका बेसिक चौवालीस हज़ार नौ सौ है। तो अगर हम स्टार्टिंग सैलरी की बात करें तो तकरीबन सिक्सटी फाइव थाउजेंड प्लस आपका स्टार्टिंग सैलरी होगा और ये सैलरी डिपेंड करता है कि आपको किस तरह के शहर एक्स वाई जेड ये सिटीज़ का कैटेगरीज हैं, उनमें किन शहरों में आपका पोस्टिंग होता है। तो इन हैंड सैलरी आपको सिक्सटी फाइव प्लस मिलने वाला है। फ्रेंड्स, कैटेगरी वाइज वैकेंसी की बात करें फ्रेंड्स तो अनरिजर्व में टोटल दो हज़ार चार सौ इक्कीस पोस्ट हैं, जिसमें महिलाओं के लिए आठ सौ बयालीस पोस्ट आरक्षित है। ई डब्ल्यू एस में छः सौ एक पोस्ट है, एक सौ उन्यासी पोस्ट महिलाओं ई डब्ल्यू एस की महिलाओं के लिए आरक्षित है। एस सी एस टी में बारह सौ बेरासी पोस्ट हैं, जिसमें तीन सौ तिरपन महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। एस टी की बात करें तो संतावन पोस्ट हैं, जिसमें चौदह महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। ई बी सी की बात करें तो चौदह सौ अठासी पोस्ट उनके लिए हैं, जिसमें चार सौ दो महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। बी सी यानी पिछड़े वर्ग की बात की जाए तो आठ सौ चौंसठ पोस्ट हैं, जिसमें दो सौ अठारह महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। फ्रेंड्स, अगर बी सी वीमेन यानी पिछड़े वर्ग की महिलाओं की बात की जाए तो उनके लिए दो सौ पचहत्तर पोस्ट रिजर्व है। इसके अलावा फ्रीडम फाइटर्स यानी स्वतंत्रता सेनानी के नाती पोते इन सब के लिए कुल एक सौ बीस पोस्ट आरक्षित। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस का कि किस तरीके से सिलेक्शन हुआ।
तो सिलेक्शन प्रोसेस दो स्टेजेज में होगा। पहला स्टेज होगा रिटन टेस्ट का और दूसरा मेरिट बनाया जाएगा। अगर रिटन टेस्ट की बात की जाए तो ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, यानी ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, जिसमें अगर एक से ज़्यादा शिफ्ट में एग्जाम होता है तो नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। कुल मिला के सौ क्वेश्चन आएंगे फ्रेंड्स। हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। अगर आपने कोई गलत आंसर किया है तो उसके लिए point two five marks cut किए जाएंगे, यानी निगेटिव मार्किंग का प्रावधान है। पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में होगा। टोटल सौ क्वेश्चंस में अस्सी क्वेश्चन सिविल इंजीनियरिंग यानी डिप्लोमा के सिलेबस से आएंगे फ्रेंड्स। इसके अलावा बीस क्वेश्चन ये जनरल अवेयरनेस के होंगे, यानी सामान्य ज्ञान के प्रश्न होंगे। इसके अलावा करंट अफेयर्स के प्रश्न इस बीच में होंगे। तो टोटल सौ क्वेश्चन जिसमें अस्सी आपके सिलेबस से आएंगे फ्रेंड्स और बीस जनरल अवेयरनेस के। अगर मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए चालीस परसेंट, बी सी के लिए साढ़े छत्तीस परसेंट, ई बी सी के लिए चौंतीस, एस सी एस टी सभी वर्ग की महिलाओं और दिव्यांगजनों के लिए बत्तीस परसेंट है। ये केवल मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है। इसका मतलब ये हुआ कि जो इससे कम लाएंगे उन्हें मेरिट के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा। अगर मेरिट की बात करें फ्रेंड्स तो कुल सौ मार्क्स का मेरिट बनेगा, जिसमें पचहत्तर मार्क्स रिटन एग्जाम के लिए हैं और पच्चीस मार्क्स एक्सपीरियंस के आधार पर दिए जाएंगे। तो हमारे ऐसे साथी जिनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, जो बिहार राज्य के तकनीकी सेवा आयोग के तहत काम नहीं कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट पे, उन्हें सिर्फ इन्हीं पचहत्तर मार्क्स के आधार पे मेरिट में आना होगा। तो उनके लिए ज़रूरी है कि आप रिटन टेस्ट में काफ़ी ज़्यादा स्कोर करें। इसलिए फ्रेंड्स आप अपने सिलेबस को, जो डिप्लोमा का सिलेबस है वो काफ़ी बढ़िया से कीजिए। इसके अलावा आप जनरल अवेयरनेस को इग्नोर मत करें, क्योंकि बीस सवाल वहाँ से भी होंगे और काफ़ी ज़्यादा अच्छा रोल प्ले करेगा वो आपको मेरिट में लाने के लिए। एक्सपीरियंस की बात की जाए तो हमारे वो साथी जो कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहे हैं BTSC के तहत, उन्हें हर एक साल के लिए पाँच मार्क्स दिए जाएंगे। एक्सपीरियंस काउंट जो होगा वो बाईस मई तक ही होगा। उन्हें पे सर्टिफिकेट भी प्रोड्यूस करना होगा। इसके लिए पे सर्टिफिकेट एडवर्टीजमेंट के साथ दिया हुआ है। नाउ बात करते हैं कि रिजर्वेशन के लिए लोगों को अलग अलग सर्टिफिकेट बनाने होते हैं, जैसे E B S, E B C का सर्टिफिकेट बनाना होता है, B C certificate, N C L non creamy layer का सर्टिफिकेट, ई डब्ल्यू एस का certificate, S C S T certificate. तो ये सर्टिफिकेट जनरेट करने का जो डेट है वो कट ऑफ है इक्कीस जून दो हज़ार तेईस, यानी ये सर्टिफिकेट आपके पास इक्कीस जून दो हज़ार तेईस से पहले के निर्गत होने चाहिए। सो फ्रेंड्स, हमने सब कुछ इसमें देख लिया। अब हम आपको लेके चलते हैं ऑफिशियल एडवर्टीजमेंट पे, जिससे आपको ये भरोसा हो जाए कि वास्तव में ये वैकेंसी आई है।
फ्रेंड्स, ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके लिए, जिसमें बताया गया है कनीय अभियंता असैनिक यानी जूनियर इंजीनियर सिविल, जिसे सिविल इंजीनियर बोलते हैं, उसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं 22 मई से 21 जून के बीच। लेवल सेवन का पोस्ट है। ये सब हमने आपको पूरी जानकारी काफ़ी संक्षेप में सही तरीके से पहले ही बता दिया है। कुल आठ विभाग के लिए वैकेंसी निकाली गई है फ्रेंड्स। तो विभाग बार यानी अलग अलग डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसी है ये आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। ये आठ विभाग हैं: योजना एवं विकास विभाग, जल संसाधन विभाग, नगर विकास एवं आयुक्त आवास विभाग, पथ निर्माण विभाग, भवन निर्माण विभाग, लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग, ग्रामीण कार्य विभाग, लघु जल संसाधन विभाग। तो इन आठ विभाग में वैकेंसी निकाली गई है। टोटल छः हज़ार नौ सौ अठासी पोस्ट पे वैकेंसी है। विभागवार वैकेंसी की जानकारी नोटिफिकेशन से आप ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप इसे ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe our YouTube channel और बेल आइकन को दबाना न भूलें, जिससे कि भविष्य में कभी भी कोई भी इंफॉर्मेशन हम जैसे ही अपलोड करें आपके पास तुरंत मिल जाए। फ्रेंड्स, हमारे ऐसे साथी जो एक्सपीरियंस का लाभ लेना चाहते हैं उनके लिए एक सर्टिफिकेट एडवर्टीजमेंट में ही ऐड किया गया है, वेतन भुगतान प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट यानी पे रिसिप्ट जो आपको मिलता है उसके लिए ये आपको जमा करना होगा, तभी आप अनुभव का लाभ ले सकते हैं, जिसके लिए 25 मार्क्स मैक्सिमम निर्धारित है। सो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को लाइक कर दें। जैसे ही ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा 22 मई को, हम आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लाएंगे जिसमें आपको बताएंगे किस तरह से ऑनलाइन अप्लाई करना है, जिससे कि किसी तरह की कोई गलती ना हो। धन्यवाद फ्रेंड्स।